karwa chauth par ऐसे कौन से कलर के कपड़े हैं जो आपको नहीं पहनने चाहिए ताकि करवा माता भी नाराज ना हो और आपको व्रत का पूरा फल मिले। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ ऐसे कौन से पांच कलर के कपड़े हैं जो आपको पहनने से बचना चाहिए, आपको नहीं पहनने चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं, अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड होती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल पाए। तो करवा चौथ का पर्व सुहागन महिलाओं को लिए बहुत ही विशेष होता है। इस दिन सुहागन महिलाएं पूरा दिन करवा चौथ का व्रत रखकर अपने पति की लंबी उम्र के लिए प्रार्थना करती हैं। लेकिन इस दिन सुहागन महिलाओं को ऐसे रंग या वस्त्र नहीं पहनने चाहिए जो अशुभ हो। यदि आप इन रंगों के बारे में नहीं जानती हैं तो आज मैं आप लोगों को बताऊंगी कि ऐसे कौन से कलर हैं जो आपको नहीं पहनने चाहिए। करवा चौथ पर सुहागिन महिलाओं को किस रंग के वस्त्र से बचना चाहिए। सबसे पहला होता है काला रंग। करवा चौथ के दिन सुहागन महिलाओं को काले रंग के वस्त्र बिल्कुल भी धारण नहीं करने चाहिए क्योंकि काले रंग का शुभ नहीं माना जाता है। शास्त्रों में इस रंग के कपड़ों को पूजा और व्रत में निषेध बताया गया है, इसलिए करवा चौथ पर सुहागिन महिलाओं को काले रंग के कपड़े बिल्कुल भी नहीं पहनने चाहिए। दूसरा कलर है सफेद रंग। तो करवा चौथ के दिन सुहागिन महिलाओं को सफेद रंग के कपड़े भी नहीं पहनने चाहिए। वैसे तो यह रंग शांति और सौम्यता का प्रतीक माना जाता है, लेकिन श्रृंगार के किसी पर्व पर इस रंग के वस्त्रों को धारण करना वर्जित माना जाता है, इसलिए आपको करवा चौथ पर सफेद रंग के वस्त्र भी धारण नहीं करनी चाहिए। नीला रंग। उत्तर प्रदेश और राजस्थान के कुछ हिस्सों में नीले रंग को भी अशुभ माना जाता है। इसी कारण यहाँ पर लोग इस रंग के कपड़ों को पूजा या व्रत में बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करते हैं। इसी कारण से करवा चौथ पर नीले रंग के वस्त्रों को धारण नहीं करना चाहिए। चौथा रंग है लिस्ट में भूरा रंग। करवा चौथ के दिन भूरे रंग के वस्त्रों का धारण करना भी वर्जित माना जाता है क्योंकि यह रंग उदासी भरा रंग माना जाता है। इसी कारण से भारत के कुछ जगहों पर करवा चौथ पर भूरे रंग के वस्त्रों को धारण करना ही वर्जित माना जाता है। और लास्ट रंग है सलेटी रंग यानी कि ग्रे कलर। सलेटी रंग को भी शुभ नहीं माना जाता। इस रंग के वस्त्रों को आप वैसे तो प्रत्येक दिन पहन सकती हैं, लेकिन आपको इस रंग के वस्त्रों का प्रयोग करवा चौथ के दिन बिल्कुल नहीं करना चाहिए क्योंकि इस रंग को भी अशुभ माना जाता है। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कौन से कलर आपको पहनने से बचने चाहिए ताकि करवा माता का आशीर्वाद आप पर बना रहे, आपका व्रत भी फलदायक हो। तो इन कलर के कपड़े पहनने से बचें और इसी तरीके की और वीडियोस पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। साथ ही अगर अभी तक भी आप लोगों ने वीडियो को लाइक और शेयर नहीं किया तो लाइक और शेयर करें। आप मुझे सोशल मीडिया पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। Thank you so much, bye bye, take care.